Class eleven exercise 3.1 question six chapter का नाम है Trigonometric Functions. यहाँ पर देखिए ये question बहुत आसान question दे रखा है। इसमें यदि दो वृत्तों के समान लंबाई वाले चाप अपने केंद्र पर क्रमशः 60 डिग्री तथा 75 डिग्री के कोण बनाते हो तो उनकी त्रिज्याओं का रेशियो ज्ञात कीजिए, यानी अनुपात ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए आपको क्या ज्ञात करना है, रेडियस का रेशियो ज्ञात करना है, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर हमने मान लिया, माना वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः क्या है, आर वन तथा are to है। ओके, ये हमने त्रिज्याओं को मान लिया। प्रथम वृत्त के चाप की लंबाई, प्रथम वृत्त के चाप की लंबाई बराबर आर वन गुणा, और इसी के साथ हम यह भी मान लेते हैं वह वृत्तों की त्रिज्याएं आर वन तथा are to वह कोण चाप द्वारा बनाया गया कोण या केवल कोण थीटा वन तथा थीटा टू है। ओके, तो ये आएगा आपका। देखो हमें आर वन का पता नहीं है, लेकिन थीटा वन कितना दे रखा है, यहाँ पर देखो आपका 60 डिग्री दे रखा है। तो ध्यान क्या रखना है यहाँ पर, इसको हमें यहाँ जो एंगल काम में लेंगे, डिग्री में नहीं लेंगे, उसको किस में बदलेंगे, रेडियन में बदलकर काम में लेंगे। तो रेडियन में बदलने के लिए क्या करना होता है दोस्तों, पाई बाई एक सौ अस्सी से गुणा करना होता है। और ये देखो आर वन आपका जैसा है वैसा, ठीक है। अब दूसरे वृत्त की बात करते हैं, तथा दूसरे वृत्त के चाप की लंबाई, दूसरे वृत्त की चाप की लंबाई क्या होगी, are to गुणा थीटा टू।
ठीक है, आर टू का हमें यहाँ पर पता नहीं है, लेकिन थीटा टू कितना दे रखा है आपका, सेवेंटी फाइव डिग्री दे रखा है। और यहाँ पे इसको किसमें काम में लेना है दोस्तों, रेडियन में कन्वर्ट करके काम में लेना है। ओके, अब प्रश्न अनुसार आपका क्या है, प्रश्न अनुसार इसको देखो इक्वेशन वन दे दो, इसको इक्वेशन टू दे दो। Equation one equal to two है, यानी दोनों वर्त के जो चाप है उनकी लंबाई समान है। question क्या कहता है, दो वर्तों के समान लंबाई वाले चाप। ओके, यानी वर्त फर्स्ट प्रथम का जो चाप की लंबाई है वो बराबर है दूसरे वर्त के चाप की लंबाई के, यानी इक्वेशन वन और आपका टू इक्वल टू होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे ये वैल्यू हम दोनों को इक्वल टू कर देते हैं। तो यहाँ पर कितना है आपका सिक्सटी पाई बाई एक सौ अस्सी मल्टीप्लाई आर वन, यहाँ R two multiply seventy five multiply pi by एक सौ अस्सी। तो देखो दोनों साइड ये है, तो ये तो आपका उड़ गया। अब हम क्या करते हैं, are to को यहाँ ले आते हैं, तो यहाँ मल्टीप्लाई में है तो are to यहाँ आपका किस में आ जाएगा दोस्तों, डिवाइड में आ जाएगा। इसी के साथ यह यहाँ पर मल्टीप्लाई में है, इसको जब मैं दूसरी साइड लेकर आऊँगा तो ये किसमें आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा। ओके, यानी आपका कुछ ऐसा कुछ बन जाता है। अब देखो यहाँ पर हम काटना शुरू करते हैं, ये फाइव से कितना टाइम कैंसिल आउट होता है, वन टाइम और टू टाइम कैंसिल आउट होता है। ये आपका फाइव से देखो कितना, वन टाइम, ठीक है, उसके बाद फाइव टाइम कैंसिल आउट होता है। अगेन देखो ये दोनों थ्री से कैंसिल आउट हो जाएगा, ये फाइव टाइम और ये थ्री से आपका four time, four by five आ गया, किसके बराबर, आर वन बराबर R one by R two बराबर कितना, फोर बाई फाइव आ गया। ओके, हमें क्या चाहिए यहाँ पर, रेशियो चाहिए। तो देखो यहाँ पर कितना आ गया, ऊपर है जो उसको यहाँ आर वन पहले लिया है तो उसको पहले लिखना है, are to को बाद में लिया है तो उसको बाद में लिखना है। यहाँ पे ऐसे हम लिख देंगे अंतर उनकी त्रिज्याओं का अनुपात बराबर कितना है, फाइव रेशियो फोर है। बस यही आपका छोटा सा question है जो कि अभी हमने सोल्व कर लिया। ये रहा दोस्तों आपका answer five ratio four, okay, जो कि मैंने यहाँ पर अपना फाइंड किया है। धन्यवाद। चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।